दोस्तों, यकीन माने खास तौर से बृहस्पतिवार के दिन ये उपाय करने से आपके सभी बिगड़े कार्य पूरे हो जाएंगे। दोस्तों, हिंदू धर्म में सप्ताह के हर एक दिन का विशेष महत्व माना गया है। इन दिनों को अलग-अलग देवी देवताओं के लिए समर्पित भी किया गया है। गुरुवार का दिन आपकी किस्मत चमकाने में सहायक हो सकता है। बस इस दिन आपको कुछ खास कार्यों को कर देवी देवताओं को प्रसन्न करना होता है। असल में बृहस्पतिवार को देवताओं का गुरु माना जाता है, इसीलिए इस दिन पूजा पाठ या विशेष उपाय से कई सारी परेशानियों को एक साथ समाप्त किया जा सकता है। आज हम आपको गुरुवार के दिन कुछ विशेष कार्यों को करने की सलाह दे रहे हैं, जिसे करने पर यकीन मानिए आपके सभी काम पूरे हो जाएंगे। आपको इन सभी कार्यों को करने के लिए अपनी परेशानी के अनुसार ये उपाय करना है। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, यकीन माने नौकरी मिल जाएगी, करे ये उपाय। जॉब नहीं लग रही, प्रमोशन नहीं मिल रहा, मनचाही नौकरी नहीं मिल रही, इन सभी समस्याओं के लिए ये उपाय करें। गुरुवार के दिन किसी भी मंदिर में जाएं और वहां पीली चीजें जैसे खाद्य पदार्थ, फल, कपड़े इत्यादि का दान जरूर करें। आपकी नौकरी संबंधित सभी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। लेकिन याद रहे, किसी का दिल कभी मत दुखाना। दोस्तों, नंबर टू, मन चाहा प्यार जल्दी शादी करने के लिए ये उपाय कारगर है। यदि आपको किसी से प्रेम है और उनसे शादी करना चाहते हैं तो गुरुवार के दिन केले के पेड़ पर जल अवश्य चढ़ाएं। इसके बाद वहां शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करें। अब गुरु के एक सौ आठ नामों का उच्चारण करें। ऐसा करने से आपको जल्दी ही आपकी पसंद का जीवन साथी मिल जाएगा। और यदि आपके मिलन में कोई बाधा आ रही हो तो इस उपाय से दूर हो जाएगी। इस उपाय को आप लगातार सात गुरुवार तक करें। दोस्तों, नंबर थ्री, अक्सर शादी में लोगों को कई साल लग जाते हैं। यदि आपकी शादी होने में बार-बार कोई बाधा उत्पन्न हो रही है तो यह उपाय किया जा सकता है। इस उपाय को करने से आपकी शादी के योग जल्दी बन जाएंगे। इसके लिए आपको गुरुवार के दिन व्रत रखना है। इसके अलावा इस दिन सिर्फ पीले वस्त्र ही धारण करें, यहाँ तक कि खाने में भी पीली चीजें ही खाएं। इसके साथ ही विष्णु भगवान की पूजा पाठ करें, आपकी शादी का रास्ता जल्द खुल जाएगा। लेकिन ईश्वर में सच्ची आस्था रखें। दोस्तों, नंबर फोर, गरीबी भाग जाएगी, यकीन मानिए। यदि आपके घर धन का बार-बार नुकसान हो रहा है, आर्थिक स्थिति संकट में आ गई है, तो ये उपाय आपकी मदद जरूर करेगा। गुरुवार के दिन घर के सभी लोग बाल ना धोएं, नाखून ना काटें और शेविंग भी ना करें। मान्यता है कि गुरुवार को ये सभी काम करने से घर में दरिद्रता आ जाती है, इसीलिए इन्हें गुरुवार के दिन करने से हर हाल में बचें। अक्सर गरीबी होने का कारण गुरुवार के दिन की गई गलतियों का कारण माना जाता है, ऐसा करने से बचें। दोस्तों, बात करते हैं नंबर फाइव की, व्यवसाय में लाभ। यदि आपके बिजनेस में कोई दिक्कत आ रही है या आप अधिक पैसा कमाना चाहते हैं तो ये उपाय उत्तम रहेगा। गुरुवार के दिन पूजा घर में हल्दी की माला लटका दें। इसके अलावा अपनी दुकान या ऑफिस में भी पीले रंग की चीजों का ही प्रयोग अधिक करें। लक्ष्मी नारायण के मंदिर में जाकर उन्हें पीले मिष्ठान का भोग लगाएं। प्रत्येक गुरुवार ये उपाय करने से बिजनेस में लाभ होगा, आपकी ग्राहकी बढ़ जाएगी, समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। लेकिन याद रहे, ये सभी उपाय तभी काम करने वाले हैं जब आपके कर्म अच्छे हों। कर्म अच्छे होने पर थोड़ा सा भी उपाय करने पर ईश्वर तुरंत प्रसन्न होता है और आपके हर बिगड़े कार्य को अवश्य ही पूरा करता है। दोस्तों, आप किसके भक्त हैं कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। ईश्वर आपकी हर समस्याओं का अंत करे और आपके घर में अपना वास बनाए रखे। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है।